मंचासीन आतितिगंग का भी हृदे से स्वागत करते हैं महमहीम राजपाल श्रीमती द्रौपदी मूरमुजी चारकन के माननिय मुखे मंत्री श्री रगुबर दास जी आयूश मंत्राले के माननिय राजय मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री श्रीपात येसो नाइक जी और चारकन के माननिय स्वास्ते मंत्री श्री रामचंद्र चंद्रवंची जी आज प्रतियक भारती अपने आपको गौर्वानवित महसूस करता है क्योंकि हमारे माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने योग को विश्व के कोने कोने में पहुंचा कर भारत से ही उत्पन वसुदैवकुटुम्बकम के फलसफे को एक नया जोश नया उत्स दिया है और आज हम सफलता पूर्वक पांचवे अंतराष्ट्रय योग दिवस का उत्सव रांची के इस खुबसूरत प्रभात तारा ग्राउंड में मना रहे हैं हमारे समक्ष आयूश मंत्राले के माननिय मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री श्रीपाद ये सो नाइक जी है सर मैं आप से स्वाकत भाषन के लिए विनमर निवेदन करती हूँ नमस्कार सुर्परबाद भारत के माननिय प्रदान मंत्री स्वतंत्र प्रभाई मोदी जी जारकन के माननिय राज्यपाल स्रीमती द्रोपदी मुर्मु जी माननिय मुख्यमंत्री स्री रगुबर दास जी स्वास्त्यमंत्री स्री रामचंद्र चंद्रमुशी जी केंद्री आईश मंत्रालाएं और जारकन सरकार के वरिष्ट सरकारी अधिकारी गण योग के प्राख्यात विशेशद गण यहां उपस्थित मेरे सबी भाईयों और बहनों आज मुझे प्रभादतारा मैदान रांची में पांचवे आंतररश्टी योग दिवस का हिस्सा बनते हुए अपार खुशी गोरी है यहां सरोविधीत है कि 2014 में सयुक्त राष्ट के किये गए हमारे दूर दर्शी प्रधान मंत्री के एक प्रस्ताव से योग दिवस का आयोजन प्रारम भुआ था आयुश मंत्रालाय को आंतरराश्टी योग दिवस के आयोजन के सयुजन का विशेश दिकार दिया गया है आंतरराश्टी योग दिवस 2015 में पहली बार आयोजन से आकार और दायरे में लगातार विश्तृत और भवेवता जा रहा है यह इसलिए संभव हुआ है क्योंकि देश के लोगों ने माननी प्रदान मंत्री के द्रिश्टिकोन का अनुसरन करते हुए इस आयोजन को अपना बना लिया है आउश मंत्रालई को अंतरष्टी योग दिवस के विभिन्य कारिकों के अयोजन के लिए देश के सभी मंत्रालईों, विवागों, राज्य, केंद्री शाषित प्रद्योशों के प्रमुक योगस अस्तानों और योग गुरूओं से पूरे दिल से सयोग प्राप्त होता है हमारे देश के लोगों के बीच योग को बड़ावा देने के लिए कही योजना ये शुरू किये है जानकारी और प्रेणा के माद्यम से योग को अधिक से अधिक लोगों तक ले जाना इन योजनों का उद्देश है योग के लाब इतने अधिक है कि लोग इसके लाबों के बारे में जानने के बाद आसानी से योग को अपने जीवन में अपनाने के लिए प्रेरित होते हैं। शारिक शिक्षा के पाठ्थ क्रम में स्कूलों में योग की शिरुवाद करके स्वस्त भारतियों की पिडियों का निर्मान किया जा सकता है। और अब चिकिसा देखबाल पर खर्चें होने वाले करोन रूपे बचा भी जा सकते हैं। आदरनी प्रदान मंत्री जी ने आईश्मान भारत के तहट एक लाग पचिस हदार पार्थमिक स्वास्त केंदर देखबाल केंदरों का बनाने की गोशना की है। इससे योग सीखना और पूरे देश में लोगों के लिए इसका अभ्यास करना आसान हो जाएगा। और पूरे देश में लोगों के लिए इसका अभ्यास निच्ची ताउर से मिलेगा। योग को बड़ी संक्या में लोगों तक ले जाने के लिए हमें अब और अधिक योग प्राशिखशकों के आवश्यक्ता है मन्तरालही ने इस मुद्य को हल करने के लिए एक योग प्रमान अन्द बोर्ड का गटन किया है यह बोर्ड व्यत्तिगत प्राशिक्षकों और योग प्राशिक्षकों को मानिता देगा यह अधिक से अधिक योग प्राशिक्षकों को गुणुवत्ता प्रमान पत्र पदान करेगा और योग का और अधिक प्रसार करेगा बोर्ड का कारिक्रम अनिवाय रूप से प्रमानुन की एक स्वेच्शिक योजना है यह योग के गुणवत्ता और मानकों को बढ़ाएगा और योग कौशल को एक केरियर कौशल के रूप में बढ़ावा देगा मंत्राले ने परियावन के अनकूल योग सामान जैसे योग मैट को बढ़ावा देने की पहल की है यह हमारा उद्देश है कि योग की लोकप्रिता से परियावन के लिए हानी कारक सामगरी, प्लास्टिक या अन्न प्रदुशनकारी पदार्तों से बने सामानों के उपयोग को बढ़ावा न मिले जैसा कि आपने देखा होगा कि इस अयोजन में योगा मैट और परिधान का पास जैसे प्राकृतिक पुत्वादनों से बनाए गए है भारत योग का मुलस्तान है हमारे देश की यह भी जिम्मेदारी है कि इसी पूरे मानवता के हित के लिए दूर दूर तक फैला जाएगा इस बात को ध्यान में रखते हुए और इस मंत्राले ने मानव समसादन विकास मंत्राले के साथ साथ में लाया है ताकि विदेशी मूल के शात्रों को स्टडिग इन इंडिया कारिकम के अध्यान के शेत्रों से योग को भी एक विशय के रूप में शामिल किया जा सके भारत के माननी प्रदान मंत्री स्री नरेदरबाई मोदी जी के गतिशील नेत्रुत में हमारी सरकार आयुष के लिए एक अलग मंत्राला बनाने वाली इतियास में पहली सरकार है योग आयुष का एक महत्व प्रूम घटक है हम इसके प्रचार और विकास के लिए प्रतिबद है 2017 में योग के समर्दन और विकास के लिए स्तापित केगे प्रदान मंत्री पुरसकर की गोशना इस दिशा में एक कदम रहा है मुझे या बताने के लिए खुशी हो रही है कि 2019 के लिए प्रदान मंत्री पुरसकरों की गोशना अभी की गई है इस साल पुरसकार चार शिरुणियों में दिये जा रहे है राश्टिक शिर्णे में व्यक्तिकत पुरसकार गुजरात के स्वामी राजर स्वी मुनी को जाता है जिन्होंने योग में अपने काम के माध्यम से हजारों लोग के जिवन को सकारात्मत तरीके से सर्चवर्श किया है अंतर राश्टीक शेणी में व्यक्तिगत पुरसकार की विजेता इटली की सूस्री एंटोनियेटा रोजी है जो त्यार दशकों से एक उत्कृष्ट योग शिक्षक और उन्होंने यूरोप के कही इस्षों में योग के लिए ख्याती अर्जित की है सौस्तान गद राश्टीक शेणी में यह पुरसकार मुंगेर के बिहार स्कूल अफ योग को दिया जा रहा है जो दशकों से योग की प्रामानिक्ता को बनाए रखने और लोगों के बीच इसके लोगों को फैलाने के लिए एक समर्पित रूप से काम कर रहा है सौस्तान आंतराश्टीक शेणी में है और विजयता है जापान का जापान योग निकेतन है यह सौस्तान जापान के लोगों को यह सुनिच्छित करते हुए योग सिखा रही है कि उनकी शिक्षाएं व्यावसाइक विचार से कमजोर नहीं है और सच्चे भारती योग परमपराओं में नीट है पदानमती पुरसकार के विजयतों को ट्रॉफी प्रमान पत्रम और प्रतेक 25 लाग के नगत पुरसकारों से सन्मानित किया जाएगा मैं चारों विजयताओं को आप सब की ओर से आर्धिक बदाई देता हूँ अंतमे मैं पांतर राष्टी योग दिवस के आउसर पर मैं राचिया और जारखंड के लोगों को सुपवान है और बदाई देता हूँ मैं इस अयोजन के लिए उतकृष्ट संगडनात्मक प्रवैसाओं के लिए मानने मुख्यमंत्री जी और पूरे जारखंड के प्रशावने की मशिनरी को बदाई देता हूँ मुझे विश्वास है कि योग दिवस के इस राश्ट्री आयोजन की मेजबानी को इस मौके को राज्यद्वार एक आउसर में परिवर्तित किया जाएगा और आने वाले वर्ष में अधिक से अधिक लोग अपने जीवन में योग को अपनाएंगे इन शब्दों के साथ मैं फिर एक बार आप सबको धन्यवाद देता हूँ जैहिन भारत माता कीज़ें धन्यवाद माननिया आयूश मंत्री जी अब मैं जारकंड के माननिया मुख्य मंत्री श्री रगुपर दास जी से अनुरोद करती हूँ कि आप कृप्या हम सबको संबोधित करें सर अन्तर राष्टिये योग दिवस के एत्यासिक मौके पर जारकंड की राजधानी राची में उपस्तित भारती राजनीती के सुरदीक लोग प्रिये और इजश्वी परदान मंत्री परमाधनी नरेंद मोधी जी राजपाल सिरिमती दुरपदी मुर्मूजी केंद्री आयूस राज मंत्री सिरिपद नायक जी राज के स्वास्त मंत्री राम चंचन वंसी जी बिदायक गन केंद्र सरकार आयूस मंत्राले जारखन सरकार के बरिष्ट अधिकारी गन करमचारी गन और इस अंतर राश्टी योग दिवस के अवसर पर हज्जारों की संख्या में पहुँचे सभी योग प्रेमी गन साती सात आज पूरे राज में पंचायत अस्तर पर परखंड अस्तर पर जीला अस्तर पर जो योग दिवस के अवसर पर योग कर रहे हैं सभी जारखंड के योग प्रेमी गन आज पूरे जारखंड के लिए गौरा और हर्स का विशा है कि अंतर राश्टी योग दिवस के अवसर पर भारत के जन प्रिये लोग प्रिये प्रदान मंत्री और योग को पूरी दुनिया में पहचान देने वाले हमारे प्रदान मंत्री आज भागवान विर्शा मुंडा की धर्ती पर स्वम उपस्तित है इस गौरोसाली आज़न की उपस्तिती के लिए मैं जार्खन की सवा तीन करोड जनता की ओर से मान्ये प्रदान मंत्री जी जार्खन की धर्ती में दुबारा प्रदान मंत्री बनने के बाद पहला आगमन और ये आगमन अंतर राष्टी योग दिवस के अवसर पर तिस अवसर पर जार्खन की सवा तीन करोड जनता तहे दिल से उनका स्वागत करता है हार दिक अभिनन्दन करता है जार्खंड का योग से पुराना इतियास रहा है यह बिद्दा जार्खंड की संस्कृति का मुल्लियम अभिन अंग है यहां का जन्जाती समाज संथाली मुंडा पुराओं हो अपने डैनीक जीवन से लेकर नित्र तक योग को किसी ना किसी रूप में अपनाए हुए है यहां के पर्वतेवारों सरूल कर्मा में भी योग की जलक हमें देखने को मिलती है जार्खंड में योगदा ससंग स्वामी विवेकानन्द योग अनुसंधान केंदर राम किसन मिशन संस्थान में नियमित रूप से योग सिखाये जाते हैं योग के चेत्र में डेवघर की पावन धरती पर अस्थापित रिखिया पीट की ख्याती देशी नहीं विद्यूसों तक फैली है जारकंड में बर्तमान में 340 योग केंदर चल रहे हैं जहां नियमित रूप से लोगों को योग की सिख्चा परदान की जा रही है केंदर सरकार के अईउस मंत्राले अभी 100 सेंटर अस्थापित करने जा रही है जहां आप लोगों का योग का परसिख्चन दिया जाएगा मैं फिर से एक बार फिर मान्य परदान मंत्री जी के परती अभार परगत करता हूँ कि आपके मार्गदर्शन और नेटित में देश के साथ साथ छारखंड भी आगे बढ़ रहा है यहां जो लोग पहुँचे हैं उनका बियाबार पंचायत परखंड और जिला अस्तर पर जो योग दिवस में पहुँचे हैं उनका बियाबार और साथ ही साथ जो मान्य परदान मंत्री जी की सोच है कि इस बैस्विक युग में हमें अपनी किम्ती संसाधनों की तुल्ना में मानो विकास की बहुत जादा हो सकता है और इसी को ध्यान में रखकर मानो विकास को विक्षित करने के लिए योग को आज देश से बाहर दुनिया में योग को अस्तापिद कर योग एक बिद्या है जोडने की जब योग की बात होती है तो जोडने की बात होती है और आज मानने परधान मंतरी जी के नेतिवत में जो भारत का योग जो हमारी भारतिय संस्कृति को आज पूरी दुनिया ने घरन करने का काम किया और मानने परधान मंतरी जी योग के माध्यम से आज पूरी दुनिया को ज जारकन की जंता की तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई और आप सभी से भी अपील कि नए भारत के निर्मान में स्वस्थ भारत की बहुत बड़ी भुमिका होगी तो पर्टेग बेगती परती दिन हम सिर्फ एक कई जुन नहीं बल्कि परती दिन अपनी दिनचरिया का योग को एक साधन माने और परतेग दिन योग कर हम स्वस्थ समाज, स्वस्थ राज और स्वस्थ भारत का निर्मान कर नए भारत के निर्मान में हम साबागी बने इनी सब्दों के साथ आप सब को जोहार, जैहीन, जैजारकन, जै भारत धन्यवाद सर अब हम बात करते हैं उनकी जिनके प्रयासों से पूरा विश्व योगमय हो गया है मानने प्रधान मंत्री जी पुरा विश्व आपके प्रती कृतग्य है आपसे नम्र निवेदन करती हूं कि आप क्रिप्या यहां पर उपस्तित विशाल जन्समू को संबोधित करें मंच पर विराजमान राजपाल द्रवपदी मुर्मूजी मुक्य मंत्री जी केंद्र सरकार और राज़ सरकार के मंत्री और जारखन के मेरे प्यारे भाई और बहनों जारखन रांची कर माटी के सब भाई बहन मन के मौर बट बहुत बहुत जोहार आप सभी को पुरे देश और दुनिया को आंतराश्ट्रिय योग दिवस की बहुत बहुत शुप कामना है आज इस प्रभात तारा मैदान से सभी देश वाशियों को सुप्रभातम और आज ये प्रभात तारा मैदान बीश्व के नक्षे पर जुरूर चमक रहा है ये गवरवाज जारखन को मिला है आज देश और दुनिया के नेक हिस्षों में लाखों लोग योग दिवस मनाने के लिए अलग-अलग जगह पर जमा है मैं उन सभी का धन्यवाद करता हूँ योग के दुनिया भर में प्रसार में मीडिया के हमारे साथी सोशल मीडिया से जुड़े लोग जिस तरह की एहम भूमी का निभा रहे हैं वो भी भावत महत्वपून है मैं उनका भी आभार व्यक्त करता हूँ सात्यों जारखन में योग दिवस के लिए आना अपने आप में बहुत सुखद अनुभव है आप लोग बहुत सुबह ही अपने घरों से निकल कर दूर दूर से यहां आए हैं मैं आप सभी का आभारी हूँ बहुत से लोगों के मन में आज ये सवाल है कि मैं पांचवा योग दिवस मनाने के लिए आज आपके साथ योग करने के लिए राची ही क्यों आया भाई और भेनों राची से मेरा लगाव तो है ही लेकिन आज मेरे लिए राची यहाने की यह थी कि राची और स्वास्त का रिष्टा अब इतिहास में दर्ज है पिछले साल 23 सितंबर को पंडित दिंदाल उपाता है कि जन्मजेंती निमित यहां राची से ही हमने आईश्मान भारत योजना की शुरुवात की थी आज दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ केर स्कीम प्रधान मंत्री जन आरो के योजना बहुत कम समय में गरीबों के लिए बहुत बड़ा संबल बनी है भारतियों को आईश्मान बनाने में योग का जो महत्व है उसे भी हम भली भाती जानते हैं समझते हैं इसलिए भी आज रांची आना मेरे लिए विशेष है भाई और बहनों अब योग के अभ्यान को मुझे और हम सब को मिल करके एक अलग स्तरपन ले जाना है और यहीं रांची आने की मेरी तीसरी और सबसे बड़ी वज़़ वो भी है साथियों योग हमारे देश में हमेशा से रहा है हमारी संस्कृति का अभिन हिस्सा रहा है यहां जार्खन में भी जो छवून नूत्य होता है उसमें आसनों और मुद्राओं को व्यक्त किया जाता है लेकिन ये भी सच है कि आधुनिक योग की जो यात्रा है वो देश के गरामेण और आदिवासी अंचल में अभी उस तरह नहीं पहुंची है जैसी पहुंचनी चाहिए थी अब मुझे और हम सब को मिल करके आधुनिक योग की यात्रा शहरों से गाउं की तरफ जंगलों की तरफ दूर सुदूर आखरी इंसान तक ले जानी है गरीब और आदिवासी के घर तक योग को पहुंचाना है मुझे योग को गरीब और आदिवासी के जीवन का भी अभिन हिस्सा बनाना है क्योंकि ये गरीब ही है जो बिमारी की वज़र से सबसे जादा कष्ट पाता है ये बिमारी है जो गरीब को और गरीब बना देती है इसलिए ऐसे समय में जब देश में गरीबी कम होने की रफ्तार बड़ी है योग उन लोगों के भी एक बड़ा माध्यम है जो गरीबी से बाहार निकल रहे है उनके जीवन में योग की स्थापना का मतलब है उन्हें बिमारी और गरीबी के चंगूल से बचाना साथियों सिर्फ सुभिधाओं से जीवन आसान बनाना काफी नहीं है दबाईया और सरजरी का ही समाधान परियाप्त नहीं है आज के बदलते हुए समय में इनने से बचाव के साथ साथ बैलनेस पर हमारा अधीक फोकस होना जरूरी है यही शक्ति हमें योग से मिलती है यही भावना योग की है पुरातन भारतिय दर्शन की है योग सिर्फ तभी नहीं होता जब हम आदा गंटा जमीन या मेट पर या दरी पर होते हैं योग अनुशाशन है समर्पण है और इसका पानन पूरे जीवन भर करना होता है योग आयू रंग जाती संप्रदाय मत पंथ अमीरी गरीवी प्रांत सरहत के भेद सीमा के भेद इन सब से परे हैं योग सबका है और सब योग के हैं साथियों बीते पांच वर्षों पे योग को हेल्थ और वैलनेस के साथ जोड़कर हमारी सरकार ने इसे प्रिवेंटिव हेल्थ केर का मजबूत स्थम बनाने का प्रयास किया है आज हम यह कह सकते हैं कि भारत में योग के प्रती जागरुकता हर कोने तक हर वर्ष तक पहुंची है ड्राइंग रूम से बार्ड रूम तक शहरों के पार्ड से लेकर स्पोर्स कॉंप्लेक्स तक गली कुचों से वैलनेस सेंटर तक आज चारों तरफ योग को अनुभव किया जा सकता है भाई और भेनों तब मुझे और संतोस मिलता है जब मैं देखता हूं कि युवापीधी हमारी इस पुरातन पद्धदी को आधुनित के साथ जोड रही है प्रचारित और प्रसारित कर रही है युवाओं के इनोवेटीव और क्रियेटीव आईडिया से योग पहले से कहीं अधिक लोगप्रिय हो गया है जीवन्त हो गया है साथियों आज के इस अवसर पर प्राइम मिनिस्टर्स एवर्ड फर प्रमोशन एंड डेवलप्मेंट आव योगा उसकी गोश्रा की गई हमारे मंत्री श्री ने की एक जूरी ने इसको निर्णे किया है और पुरी दुनिया में बड़ी मसकत करके इन लोगों को खोजा गया है जिन साथियों को ये पुरस्कार मिला है मैं उनकी तपस्या और योग के प्रती उनके समर्पन की सरहना करता हूं साथियों इस वर्ष के अंतराष्ट ये योग दिवस का विशा है योगा फॉर हार्ट केर हार्ट केर आज पूरे विश्व के लिए एक चुनवती बन चुका है भारत में तो बीते दो ढ़ाई दसकों में हार्ट से जुड़ी बिमारियों में कई गुणा बढ़ोत्री हुई है दुखत बात ये है कि बहुती कम उब्रके युवावों में भी हार्ट की समस्या अब बढ़ रही है ऐसे में हार्ट केर एवर्नेस के साथ साथ योग को भी प्रिवेंशन और ट्रीट्मेंट का अहम हिस्सा बनाना जरूरी है मैं हां के स्थानिय योग आस्रमों से भी आग्रह करूंगा कि योग के प्रसार में और आगे बढ़ें चाहे देवघर का रिखिया पीठ योग आस्रम हो राची का योगदा संसंग सखा मठ या अन्य समस्तान वो भी इस वर्स हार्ट केर एवर्नेस को थीम बनाकर आयोजन करें और साथ योग जम उत्तम स्वास्त होता है तो जीवन की नई उचाईयों को पाने का एक जजबा भी होता है ठके हुए शरीर से तूटे हुए मन से न सपने सजाए जा सकते हैं न अर्मानों को साकार किया जा सकता है जब हम उत्तम स्वास्त की बात करते हैं कुछ बाते हैं पानी, पोशन, परियावरन, परिश्रम ये चार चीजे पीने का शुद्ध पानी मिले आवश्रक्ता का अनुसार पोशन प्राप्त हो परियावरन, स्वच्छता, वायू परियावरन हो कुछ भी पानी का हो, कुछ भी और परिश्रम जीवन का हिस्सा हो तो उत्तम स्वास्त के लिए ये पाँच चार पर परिणाम देते हैं ठास। प्रहें स्वारीविप पाँच अनुसम्ट अप्रिय। प्रहें सित्त आपिए कर दो चांच प्रहुट कर दोनाग कर दोतों प्रश्राइब तो नीड्यू परिजू साइब I urge you all to embrace yoga and make it an integral part of your daily routine. Yoga is ancient and modern. It is constant and evolving. For centuries, the essence of yoga has remained the same. Healthy body, stable mind, spirit of oneness, yoga provides a perfect blend of yawn or knowledge. Karma or work and bhakti or devotion. Yoga will make every individual better in thoughts, action and spirit. Friends, the importance of practicing yoga is greater than perhaps ever before. We live in a time when disease related to lifestyle and stress are increasing. This comes with the fast routines and pressures at the workplace. It pains me to read about bright young men and women being affected by substance abuse, alcoholism, diabetes and such other events. Yoga offers a solution to these problems. Yoga also furthers unity among people and in our society. This can heal several challenges that our world faces. Friends, peace, harmony have always been associated with yoga. On the occasion of the 5th International Yoga Day, let our motto be, Yoga for Peace, Harmony and Progress. औरोर्वार्व्यच पख़ार्वा हिजी nawもう वहूए। कशोर्व की नहीं के शुरूमिए। सभवार्वार्वर्वण अंतर, राश्टिये योग दिवस की शुरूवात की पार्तृवार्वर्वाण के बाद, हमने अनेक प्रभाविक दम उठाए हैं, जिनका लाब भी देखने को मिल रहा है पविश को देखते हुए हमें योग को हर व्यक्ति के जीवन का हिस्सा बनाने के लिए स्वभाव बनाने के लिए निरंतर काम करना इसके लिए योग से जुड़े साधवकों, सिक्षकों और संगठनों की भूमी का बढ़ने वाली है योग के करोडों लोगों के जीवन का हिस्सा बनाने के लिए मैन पावर को तयार करना भी, हुमन डिसोर्स डेवलप्मेंट भी बहुत ज़रूरी है ये तभी संभव है, जब हम योग से जुड़े स्टांडर्स और इंस्टिटूशन को विक्सित हो और इसलिए हमारी सरकार इसी सोच के साथ आगे बढ़ रही है साथियों, आज हमारे योग को दुनिया अपना रही है तो हमें योग से जुड़ी रिसर्ट पर भी जोड़ देना होगा जैसे हमारे फोन का सौप पर लगातार अपडेट होता रहता है वैसे ही हमें योग के बारे में जानकारी दुनिया को देते रहना है इसके लिए जरूरी है कि हम योग को किसी दाइरे को बांद कर ना रखे योग को मेडिकल, फीजियो थेरपी, आर्टिफिशनल इंटलिजेंस इन से भी जोड़दा होगा इतना ही नहीं हमें योग से जुड़ी प्राइवेट एंटरप्राइज स्पिरीट को भी प्रोसाइट करना पड़ेगा तभी हम योग का विस्तार कर पाएंगे हमारी सरकार इन आवशक्ताओं को समत्ते हुए अने एक शेत्रों में काम कर रही है मैं आपको अच्छे स्वास्त की कामना के साथ एक बार फिर आंतराश्टी योग दिवस्की अनेक अनेक शुप कामना ही देता हूँ और मैं आशा करूँगा कि आप सभी यहां जितने योगा के प्रयोग हम करने वाले हैं जादा न करे इतना ही लेकिन लगातार उसके ड्यूरेशन बढ़ाते जाएं आप देखना अदभूत लाब अपने जीवन में होगा मैं फिर से एक बार आपको उत्तम स्वास्त के लिए शांती सद्भाव और समनवाईवाली जिन्दगी के लिए बहुत बहुत शुकामनाई देता हूँ आएए अब हम योगा बात सुरू करते हैं मैं जारखन सरकार का भी बढ़ाई देता हूँ कि बहुत ही कम समय में इतना बड़ा उन्होंने आयोजन किया पहले से उनको भी पता नहीं था दो सप्ता पहले ही नई सरकार बनने के बाद राची में इतना बड़ा कायरकम करने का विचार आया लेकिन इतने कम समय में जारखन वासियों ने जो कमाल करके दिखाई है मैं आपको सरकार को भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद सर आप सबको हम बतलाए दें कि आपकी बार पहली बार ये योग महुत सर्फ एको फ्रेंडली प्रोड़क्स के साथ हो रहा है और अब हम आगे की कारवाई के लिए डॉक्टर ईश्वर वी बासवरदी जी को निमंत्रन देते हैं आप निदेशक हैं मुरारजी दसाई राष्ट्रे योग संस्थान आयूश मंत्राले भारत सरकार के आप उनके निदेशन के अनुसार योग अभिहास करेंगे आपके सामने स्क्रीन लगे हैं उनकी भी मदद आप ले सकते हैं डॉक्टर ईश्वर वी बासवरदी जी सुप्रभाद नमस्कार वन्यभुमी रांची के प्रभाततरा मैदान में भगवान जगनात के सम्मुक आप सबका हार्दिक स्वागत है किसी भी ध्यानत्म कासन में बढ़ जाए सभी लोग बढ़ जाए सभी लोग अपने अपने स्थान पर बढ़ जाए मैं निवेदन करता हूँ बारिश में भी हम योग करेंगे बारिश में भी सब लोग बैट कर योग करेंगे बैट जाए प्लीज सभी बैट जाए आंखों को बन कीजिए हांतों को जोड दीजिए आए प्रारतना से हम सब योगा अभ्यास आरम करेंगे सभी एक स्वर में तीन बार ओंकार उचारन करेंगे ततपशाद प्रातना आरम करेंगे है कर दाए करेंगे कर दे मता न प्राइ कर दोपति diagnostic पाफप ओम् संगच्छत्वम् संवदत्वम् संगच्छत्वम् संवदत्वम् संवो मनाम् सिजानतां संवो मनासे जानतां देवा भागम यथा पूर्वे संवा भागम यथा पूर्वे सन्यानाना उपासते संद्याना उपासते धीरे से आंखे खोले और हातों को वापस अपनी जगह ले आए अब चालन क्रियाओं को अभ्यास के लिए अपने स्तान पर खड़े हो जाए यह अभ्यास शरीर में रक्त संचार को बढाता है सभी लोग खड़े हो जाए गर्दन की क्रियाओं के अभ्यास से शुरू करेंगे आगे और पीछे जुकाने का अभ्यास पैरों में दो इंच का अंतर रखिये और हातों को कमर पर रखिये श्वास छोटे विए सिर को थीरे से आगे जुकाए श्वास भरते विए सिर को पीछे ले जाए श्वास छोटे हुए सिर को सामाण्य स्थिति में ले आई दाई और बाई और जुकाने का अभ्यास श्वास छूटे हुए सिर को दाई तरब जुकाईए श्वास भरते हुए सिर को वापस लियाए श्वास छूटे हुए सिर को बाई तरब जुकाईए श्वास भरते हुए सिर को वापस लियाए एक बार पुनहा श्वास छूटे हुए सिर को दाई तरब जुकाई श्वास छूटे हुए सिर को बाई तरब जुकाए, श्वास भरते हुए सिर को सामान निस्तिती में ले आई, दाई और बाई और मोरने का अभ्यास, श्वास छूटे हुए सिर को दाई तरब ले जाए, श्वास भरते हुए वापस आई, अब श्वास छूटे हुए सिर को बाई तरब ले जाए, श्वास भरते हुए वापस आई, एक बार पुनहा, श्वास छोटे हुए सिर को दाई तरफ ले जाए श्वास भरते हुए वापस आई अब श्वास छोटे हुए सिर को बाई तरफ ले जाए श्वास भरते हुए सिर को सामान निस्तिति में ले आए गर्दन गोलाकार गुमाने का अभ्यास स्वास छोटे हुए छुड़ी को आगे की ओर जुकाए और कंड कूप से लगाए स्वास भरते हुए सिर को घडी की सुई की दिशा में घुमाए एक बार पुनह इस अब्यास को दोराइए अब स्वास भरते हुए सिर को प्रीत दिशा में पीछे ले जाए स्वास छोटे हुए सिर को आगे लियाए एक बार पुनह अब्यास को दोराई स्वास लेते हुए सिर को सामयने स्थिती में लियाए हातों को पुनह अपनी जगा लियाए विश्याम की ज़ए अब हम अब्यास करेंगे स्कंद चालन संचालन स्वास बरते हुए दोनों भुजाओं को बगल से उपर उठाए हतेलिया बहार की दिशा में खुली हो पुरा खीचना है उपर स्वास छोटे हुए हाथों को वापस लाई और एक बार पुनहा स्वास लेते हुए हाथों को उपर ले जाए ओन धंग से बहुत बढ़िया एक्सलेंट स्वास छोटे हुए हाथों को सामान्य स्थिति में ले आए अब हम सकंद चक्र का अभ्यास करेंगे स्वास लेते हुए अपने हाथों को कंधों की उंचाई तक ले आए अपनी उंगलियों को अपने कंधे पर रखिए अब दोनों कोहिनियों को आगे से पीछे के और घुमाई यहाँ अभ्यास एक और बार करेंगे अब विप्रीत दिशा में भी यहाँ अभ्यास को दो बार कीजिए स्वास छोटे विए दोनों बुजाओं को वापस ले आए आराम से खड़े हो जाए अगला अभ्यास कटी चालन क्रिया जिने गंभीर कमर दर्थ हो वो सावधानी से यह अभ्यास करें अपने पैरों को कंधों के बराबर की दूरी पर रखिए हातों को कंधों की सीध में सामने की ओर उठाए श्वास छोटे विए शरीर को दाही तरफ गुमाए पिस्प कीजे दाही तरफ दाही तरफ श्वास भरते विए अपने शरीर को शीधा कीजे बहुत बड़े श्वास छोटे विए शरीर को दाही तरफ गुमाए पोन दंग से पिस्प करना है कमर को श्वास भरते विए अपने शरीर को सीधा कीजे पुनहा श्वास छोटे विए शरीर को दाही तरफ गुमाए श्वास भरते हुए अपने शरीर को सीधा कीजिए श्वास छोटे हुए शरीर को बाई तरफ गुमाई श्वास भरते हुए शरीर को सीधा कीजिए हातों को वापस लियाए थोड़ी देर के लिए विश्वाम गुतने की चालन क्रिया का भ्यास करेंगे जिनको गुटने में दर्ध हो किस अभ्यास को सावधानी के साथ करे स्वास भरते विए अपने हातों को कंधे की स्थर तक सामने लाए स्वास छोटे विए अपने गुटनों को मोडे और बैटने की स्थिति में आए बढ़ ज़े बहुत बढ़ी श्वास भरते वे वापस आईए पुनहा स्वास छोटे हिए बैटने के स्थिति में आईए स्वास भरते वे पहले जैसी स्थिति में आईए हातों को नीचे ले आईए और विशाम एक्षन आंखे बन कीजिए चालन क्रियाओं का परिणाम, शरीर, मन और श्वास पर अब हम योगासनों का अभ्यास करेंगे बला अभ्यास ताडासन पैरों के बीच दो इंच की दूरी बनाए श्वास भरते विए हातों को कंधों के सर तक लियाए दोनों हातों की उंगलियों को आपस में फसाते हुए हतेलियों को बाहर की और पल्टिये स्वास भरते हुए हातों को उपर ले जाए और अखीचे उपर एडियों को उठाते हुए पंजों पर संतुलन बनाए रखने का प्रयास की ओडिसी बैलेंस की येडियों को वापस ले आए, स्वाज छोटे वे हातों को भी सामान्य स्थिति में ले आए और विश्राम भी ये आसन शरीर में संतुलन और धड़ता प्रदान करता है अब हम अभ्यास करेंगे व्रिक्षा आसन स्वास छोटे विए दाहिने पैर को मूड़िये दाहिने तलवे को बाये पैर के जंगा पर रखने का प्रयास कीजिए स्वास भरते विए हातों को उपर उठाए और हतेलियों को जोड़िये नमस्कार मुद्रा में और नधांग से शरीर को थोड़ा उपर खीचिए बहुत बढ़िया एक्सलेंट स्वास छोटे विए हातों और दाहिने पैर को नीचे ले आएए अब बाये पैर को मोड़ते हुए दाइने पैर के जंगा पर रखीए श्वास भरते हुए हातों को उपर उठाए और हतेलियों को जोड़िये नमस्कार मुद्रा में समतोलन जारी रखे कुछ देर सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहे अब श्वास छोटे हुए हातों और बाये पैर को नीचे ले आएए थोड़ी देर विशाम कीज़े पाध हस्तासन जिनको कमरदर की परशानी है वो ये सभ्यास को सावधानी पूर्वक करे पैरों के बीच चार इंच का अंतर रखीए श्वास भरते विए हातों को उपर ले आए श्वास छोटे विए धीरे धीरे आगे जुकिए कमर को खिंचने का प्रयास कीज़े थोड़ी से बहुत बढ़िया अपनी हत्यलियों को पंजे के पास रखी कुछ देर सामायनी श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रही बहुत सुकून मिलता है आसन के अंतिम स्थिती में अब स्वास बरते हुए धीरे धीरे वापस आई हातों को उपर कीजिए स्वास चोटेवे दोनों हातों को नीचे लिया आई और थोड़ी देर के लिए विश्वाम कीजिए यह आसन रीड की हड़ी को लचिला बनाता है और पाचन शक्ति को सुधारता है अब हम अर्द चक्रासन का अभ्यास करेंगे दोनों हातों को कमर के पीछे रखिए अपनी दोनों कोहिनियों को समान अंतर पर रखिए श्वास भरते वे सिरवर कमर को पीछे ले जाई श्वास छोड़े और समार्ण श्वास के साथ इस आसन में बने रहने का प्रयास जिए बहुत बढ़ियाओं श्वास बढ़ते हुए सिरको वापस लियाई श्वास छोड़ते हुए अपने हाथों को पहले जैसे सिती मे लियाई और विश्表 आम कीजिए यह आसन फेप्रों की कार्ख्षमता को बढ़ाता है अब हम अभ्यास करेंगे त्रिकोन आसन दोनों पैरों के बीच तीन फीट की दूरी बनाए श्वास लेते हुए दोनों हातों को बगल से कंदे की उंचाई तक ले जाए दाए पैर के पंजे को दाई तरफ गुमाए श्वास छोटे विए धीरे धीरे दाई तरफ जुकते जाए दाए हात को दाए पैर के पीछे रखिए अपने सिर को ऊपर की और गुमाई और मध्यमा उंगली को देखी सामान्य श्वास के साथ इस आसन में बने रहने का प्रयास कीज़े तीस हजार लोग एक तरक से अभ्यास करेंगे उसका अनुभव बहुत असामान्य होता है अब स्वास बरते हुए धीरे धीरे वापस आए अपने दैने पैर के पंजे को सीधा कर लिजी अब बाए पैर के पंजे को बाई तरब गुमाए श्वास छोटे विए धीरे धीरे बाई तरब जुकते जाए बाए हाथ को बाए पैर के पीछे रखिए अपने सिर को उपर की और गुमाए और मध्यमा उंगली को देखिए सामान श्वास के साथ इस आसन में बने रहे स्ट्रिकोन आसन, कमर, जंगावों तता कंधे की मास पेशियों को मजबूत बनाता है धीरे से श्वास बरते हुए वापस आईए अपने बाय पैर के पंजे को सीधा कर लिजे अब हातों को भी वापस लियाए और दोनों पैरों को मिलाए विशाम कीजे अब हम बैट कर किये जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे धीरे से बैट जाए और पैरों को सामने की तरफ सीधा कर लिजे हातों को नितम के पास रखें और कमर सीधा कर लिजे इस आसन को हम दंडासन करते हैं ये मैटने वाली आसनों के लिए अस्थिती है अब हम बद्रासन का अभ्यास करेंगे पैरों को मोटते हुए दोनों तलवे को मिलाई स्वाथ छोटे हुए पंजों को पकड़ लीजिए अपनी एडियों को जितना संभव हो उतना शरीर की तरफ ले जाए सीधा बढ़ चाए आंखे बंद करके ठाटे सामान श्वास के साथ इस आसन में बने रहने का प्रयास करेंगे धीरे से दंडासन में वापस आई बढ़ रासन शरीर और मन को ध्रड़ता प्रदान करता है अब हम वज़रासन का अभ्यास करेंगे वज़रासन अर्द उष्प्रासन उष्प्रासन शेशकासन उत्थान मंडो कासन एक कैपसूल है उसको मिलकर करेंगे पहला अभ्यास वज़रासन पैरों को मोटते हुए एडियों को एडियों के बीच बैट जाए दोनों पैरों को अंगूटे परस पर मिले हो हातों को घुटनों पर रखिए कमर और गर्दन को सीधा रखिए इस्थिती को हम वज़रासन कहते हैं आंखे बंद करें वज़रासन पाचन शक्ति बढ़ाना में साहक इसी सिथि से हम अर्द उष्प्रासन करेंगे घुटनों पर खड़े हो जाए हातों को नितम पर रखिए स्वास लेते हुए सिरा और कमर को पीछे की तरब जुकाए सामान श्वास के साथ इस स्थिती में बने रहे श्वास बरते हुए पुनह वज़रासन के स्थिती में आ जाई वज़रासन में बढ़ जाई फोड़ी देर के लिए विश्वाम करें अर्द उस्टासन कमर दर्थ को चीक करने में मदद करता है अब हम पूर्ण उस्टासन करेंगे जिने उस्टासन करने में परशानी हो वो अर्द उस्टासन का ही अभ्यास करें गुटनों पर कड़े हो जाई गुटनों के बीच कुछ चिंच की दूरी बनाए स्वास भरते विए पीछे की और जुप जाए स्वास छोटे विए दाए हाथ से दाई एडी और बाए हाथ से बाई एडी को पकड़ी समान्य स्वास के साथ इस आसन में बने रहने का प्रयास कीजिए उस्टासन श्वास बरते हुए वजरासन के स्थिती में वापस आई थोड़ी देर के लिए विश्वाम करें उश्टरासन पीट और गले की दर्द से अराम दिलाता है और द्रश्टी में सुधार लाता है अब हम शशकासन का अभ्यास करेंगे दोनों गुटनों के बीच कुचिंच की दूरी बनाए हतेलियों को गुटनों के बीच रखे स्वास छोड़ते हुए बिना नित्म को उठाए शरीर को आगे ले जाए चाती और ठुड़ी जमीन से लगाए सामान निश्वास के साथ इस आसन में बने रहे बहुत खुप बहुत अच्छा लग रहा है यहां से देखने में श्वास बरते हुए वापस आए और वज्रासन में विश्वाम की तनाव और चिंता को कम करने में शेशकासन साहायक है अब हम उत्थान मंदुकासन का अभ्यास करेंगे दोनों घुटनों को फवलाई लीजिए श्वास लेते हुए अपने हातों को उपर उठाए सिर के पीछे से दोनों हातों को मोड़िए हतेलियों को उपरीत कंधों पर रखे पीट एवं गर्दन को सीधा रखे समान्य स्वास के साथ इस आशन में बने रही बहुत बड़ी स्वास बरते हुए अपने दोनों हातों को सीधा कीजी श्वास छोटे हुए दोनों हातों को गुटने पर लिया आई अब गुटनों को भी मिलाते हुए वजरासन के स्थिती में आई अब दोनों पैरों को सामने की वोर सीधा करके दंडासन में बढ़ जाई अब हम वक्रासन अभ्यास करेंगे धीरे से दाय पैर को मोडते हुए पंजे को बाई गुटने के पास रखी अपने बाई हाथ को दाय गुटने के उपर से गुमाते हुए दाय पंजे के पास रखी श्वास छोटे हुए सिरा और शरीर को दाय तरफ मोड़िये पिस्ट कीजिए और थोड़ा बहुत बढ़िया सामाने श्वास के साथ इस आशन में बने रहे स्वास बरते हुए वापस आईए और दाय पैर को सीधा कीजिए यह आशन को बाई तरफ से भी दोराएंगे बाई पैर को मोड़ते हुए पंजे को दायने गुटने के पास रखी अपने दाइने हाथ को बाय गुटने के उपर से गुमाते हुए बाई पंजे के पास रखे स्वास छोटे हुए सिरा और शरीर को बाई तरफ मोड़िए पूरा त्विस्ट कीजिए बहुत बड़ी है स्वास भरते हुए वापस आई बाय पैर को सामने की ओर सीधा करते हुए दंडासन के स्थिती में विश्शाम कीजिए वक्रासन मदुमे के प्रबंद में साहेता प्रदान करता है तनाव से मुप्ति दिलाता है अब हम पेट के बल लेट कर किये जाने वले आसनों का अभ्यास करेंगे दिरे से पेट के बल लेट जाए लेट जाए लेट जाए पेट के बल लेट जाए अराम से अपने दोनों पैरों के बीच दूरी बनाए उचित दूरी बनाए दोनों कोहिनें को मोड़ते हुए हतेली पर हतेली रख्ये अपने सिर को दाई तरफ मोटे हुए हतलुयूं पर रखे और विश्चा आम की इस आसन को हम मकरासन कहते हैं सबी लोगों को करना है लेट जाए तनाव और चिंता से मुक्ती दिलाने में मकरासन साहयक है अब हम बुजंग आसन का अभ्यास करेंगे दोनों पैरों को मिलाइए श्वास बरते हुए अपने दोनों हातों को आगे की और सीधा कीजिए शरीर को पूरा स्ठेच करना आगे के उपर स्ठेच करना पूरा शरीर को स्थिति है स्वास छोटे विए अपने हातों को मोडिये और अपनी हातों को सीने के पास रखे स्वास बरते विए नाभी वाले भाग तक अपनी ठुड़ी और चाती को उठाए अपनी दोनों कोहिनियों को समान अंतर पर रखे बहुत बढ़िया हाथें के उपर खड़े नहीं होना कमर के बल से खड़े होना है बुजंग आसन कुछ देर इस आसन में बने रहे स्वाथ छोटे वे समान्य स्थिति में वापस आ जाए और मकरासन में विश्राम कीजिए मकरासन पीट दर्द के निवारन में सायक है और तनाव कम करता है अब शलवासन का अभ्यास करेंगे बनहा अपने पैरों को मिलाए अपने हाथों को जंगाओं के पास लाए दोनों हतेलिया जमीन की तरफ रखिए ठुड़ी को जमीन से लगाए श्वास भरते विए बिना घुटने मोड़े दोनों पैरों को उठाए जितने ख्षमता है उतना उपर उठाए पैरों को मोड़ना नहीं है कुछ देर आसन में बने रहे श्वास छोटे विए अपने पैरों को नीचे लाए मकरासन में विश्वाम की इस आसन साहिटिका तता पीट दर्द में आराम दिलाता है फेप्डों की कारिक्षमता बढ़ाने में बहुत साहे करता है अब हम पीट के बल लेट कर किये जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे अब बाई करवट लेते हुए पीट के बल लेट जाई पीट के बल लेट जाई आराम से लेट जाई पहला अभ्यास सेतु बंधासन दोनों गुटनों को मोड़ते हुए अपनी एडियों को नितम के नजदीक ले आई एडियों को पकड़ लीजिये अब स्वास लेते हुए नितम वा कमर को उपर उठाए और पूल जैसे आकरती बनाए उपर उठाए थोड़ इसी आओ अब बहुत बढ़ी है उस देर इस आसन में बने रही ये आसन अवसाद की रोप्ताम में मदद करता है थायराट गरंती के स्वास्त में ही बहुत उपियोगी आसन है स्वास चोटे हुए वापस आई पीट के बल थोड़ी देर के लिए विश्वाम कीजे शवासन अगला आसन उत्थान पादासन पैरों को मिलाई हातों को शरीर के बगल में सीधा रखे हातेलिया जमीन की तरफ रखे स्वास लेते हुए दोनों पैरों को उपर उठाए और तीस दिगरी का कौन बनाए समानि श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रही बाँद बढ़िया स्वास छोटे वे धीरे से पैरों को जमीन पर लाई और थोड़ी देर के लिए विश्वाम कीजे लंबा गहरा स्वास लीजे छोड़ी यह आसन पेट की चरबी को गटाता है और श्वासन चमता को सुदारता है अगला अभ्यास अर्द हलासन दोनों पैरों को मिलाए हातों को जंगाओं के पास रखिये स्वास भरते हुए बिना घुट्नों को मोड़े धीरे से पैरों को उपर उठाए और 90 डिगरी का कौन बनाए 90 डिगरी नितिम से कंधे तक के शरीर बिलकुल सीधा रहे बहुत अच्छा एक्सलेंट सामानिश्वास प्रिश्वास के साथ इस आसन में बने रही स्वास छोटे विये दिरे से पैरों को नीचे ले आए वापस आए विश्राम कीजिए ये आसन उक्तरत चापत को दूर करने में मदद करता है इस साल का अमारा थीम है फुर्दै स्वास के लिए योग पवन मुक्तासन का अभ्यास करेंगे अपने पैरों को मिलाईए और गुटनों को मोटते हुए सीने के पास लियाई दोनों हातों की उंगलियों को आपस में फसाते हुए तांगों को पकड़े स्वास छोटे हुए सिर को उपर उठाए और अपने ठुड़ी या नासिका को गुटनों के बीच लगानी का प्रयास कीजिए बहुत बड़ी कुछ देर इस आसन में बने रहे बहुत सुंदर आसन है ये आसन पाचन क्रिया को सुदारता है स्वास छोटे हुए सिरा और पैरों को वापस लाइए विशाम कीजिए अब हम थोड़ी देर के लिए शवासन का भ्यास करेंगे पैरों और हातों को हातों के बीच उचित दूरी बनाए हते लिया आसमान की और खुली हो आंखों को बंद कीजिए गहरा लंबा सास लीजिए धीरे से स्वास छोड़िए समान श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया पर ध्यान दिजिए समान श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया पर ध्यान दिजिए शरीर के प्रतेक अंग के प्रती सजगता के भाव रखिए शितिल हो जाए शवासन चिंता और तनाओं के प्रबंधन में मदद करता है शरीर और मन को संपूर्ण विशान पी प्रधान करता है धीरे से बायव और करवट लीजिए और अराम से उटकर बढ़ जाए सुकून मिल रहा है अच्छा लग रहा है उटने का तो मन नहीं कर रहा है फिर भी हम आगे बढ़ना अब हम कपाल भाती के लिए तयार हो जाए किसी भी ध्यानत्मक आसन में बढ़ जाए पदमासन सुकासन वजरासन कोई भी हो आंखों को बन कीजिए कमर और गर्दन सिधा रखे हातों की ध्यान मुद्रा बनाए गुटनों पर रखे गहरी लंबी स्वास लीजिए और उदर की मास पेशों पर दबाव डालते हुए स्वास छोड़ना है कपाल भाती का पहला चक्र 20 आवरतिया कारम करेंगे स्वास छोड़िये विश्रान कीजिए कपाल भाती का दुसा चक्र 20 आवरतिया शूरू कीजिए सास लीजिए स्वास छोड़िये विश्रान कीजिए अब तीसरा और अन्तिम चक्र शुरू करना है लंबा सास लीजिए छाती उपर कीजिए स्वास छोड़िये आराम से कपाल भाती का अभ्यास से जो परिनाम हुआ है उसको अन्भू कई कपाल भाती कफ विकारों का कपी पारों को दूर करता है अब हम प्रणायाम के ओर मो जाएंगे अनिलोम इलोम प्रणायाम बाई हाथ की द्ञान मुद्रा बनाए रखिए दाईने हाथ की नासी का अगर या प्रानायाम मुद्रा बनाए दाहिनी नासिका रंद्र के बंद करते हुए बाई से स्वास लीजिए धीरे से बाई नासिका रंद को बंद करते हुए दाहिन से स्वास छोड़ी अब दाहिन से स्वास लीजिए और बाई नासिका रंद्र से स्वास छोड़ी ऐसे चार चक्रों का और अभ्यास करेंगे इन्हेल तू दू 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 लेफ्ट एक्सेल दू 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 राइट Again, inhale through the right Exhale through the left बाहे से स्वास लेना धीरे से दाइने नाक से स्वास चोड़ना दाइने से ही नाक स्वास लेना बाहे नाक से स्वास चोड़ना और एक बार अनलों विलों प्राणयाम एकाग्रता बढ़ाने में मदद करता है बच्चों के लिए व्याओं के लिए यह अभ्यास बहुत जरूरी है अब बाई नासिका से छवाट छोटे वे वापस आईए ध्यान अत्मकासन में बढ़ जाईए अगला अभ्यास शितली प्राणयाम अपने हातों को ज्ञान मुद्रा में रखिए जीब को किनारे से मोटते हुए ट्यूम नामा आकार बनाए घरी स्वास लीजिए स्वास छोड़िए अराम से नासिका से धीरे धीरे स्वास लीजिए और एक बार नासिका से स्वास लीजिए थीरे से स्वास छोड़िए दो बार और दो राही शीतली प्रानयाम उच रक्त चाप वाले व्यक्तियों के लिए बहुत लाबदायक है नासिका से स्वास छोड़िए विश्राम कीजिए अब हम ब्रामरी प्रानयाम करेंगे सबसे पहले सामान्य धंग से ब्रामरी प्रानयाम दो बार के बाद शन्मुकी मुद्रा के साथ ब्रामरी प्रानयाम अभ्यास करेंगे आंखों को बंद रखते हुए हातों को ज्ञान मुद्रा में रखिए लंबी गहरी स्वास लीजिए स्वास छोटे हुए ब्रहमर के समान मकार ध्वनी का गुंजन कीजिए स्वास लीजिए अब एक बार स्वास लीजिए यही अब्यास शन्मों की मुद्रा के साथ करेंगे शन्मी की मुद्रा धारन कीजिए सास लीजिए धीरे से अबर एक बार स्वास लीजिए अबर एक बार स्वास लीजिए अब हातों को वापस लियाए भ्रामरी प्रनायम तनाओं को दूर करने में मदद करता है अब हम थोड़ी देर के लिए ध्यान का भ्यास करेंगे आंखों को बंद रखिए मेर्युदंड को सीधा रखिए हातों को हातों की ज्ञान मुद्रा या ध्यान मुद्रा धारन कीजे हातों और कंधों को शितिल कीजे मुख को तोड़ा सव उपर की और उठाते हुए एक आगर चित्र होकर बैट जाए अपनी श्वास पर ध्यान की इंद्रित कीजे धीमी और गहरी श्वास और प्रश्वास सिर्प सजगता शरीर के प्रती श्वास के प्रती अपने भावनों के प्रती विचारों के प्रती जैसे जैसे भावनावे विचार कम होते जाएंगे मन प्रसन और शांत शांत और प्रसन मन मही ईश्वर स्वयं स्थापित निर्विचार होने का प्रयास जगनात के सानिध्ध में ध्यान का भ्यास त्यान योग अभ्यास का सबसे महत्वपूर्ण अंग है हरोज ध्यान अभ्यास करने से मन शान्त रहता है ध्यान आत्म अनभूती के वोर हमें ले जाता है आत्म साक्षात कार की वोर अब सामान श्वास और प्रश्वास पर ध्यान के इंद्रित कीजिए हम सब मिलकर एक होकर मन ही मन संकल्प धारन करेंगे हमें अपने मन को हमेशा संतुलित रखना है इसमें ही हमारा आत्म विकास समाया है मैं स्वयम के प्रति कुटुम के प्रति कार्य समाज और विश्व के प्रति शांती अनन्द और श्वास के प्रचार के लिए बद्ध हूँ मैं मानव मूल्यों का पालन करने के लिए प्रति बद्ध हूँ हम योग अपनाएंगे योगी बनेंगे उपयोगी बनेंगे और इस देश के विकास के लिए हम सब समर्पीत हैं समर्पीत हैं समर्पीत हैं इनी संकल्प के साथ शांती पाठ के लिए नमस्कार मुद्रा बनाएं बनाएं ओम सर्वे भवन तो सुखिनाह सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणी पश्यंतु मा कश्चित दुख भाग्भवे मा कश्चित दुख भाग्भवे ओम शांती ही शांती ही शांती ही अब हातेलियों को आंखों पर रखिए और अपनी आंखे खुलिए हातों को वापस लाई योग अपनाए स्वस्प जीवन पाए आपका दिन मंगल मैं हो आप सभी को मेरा धन्वाद नमस्कार जै हें जै भारत आप अप आप अप आप अप रहत आप आरा पाच्वा योग दिवस मुख्य आयुजन स्थल राची का प्रभात तारा मेदान माननीय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी एक अनुकरनीय नित्रत्व की मिसाल अगराज के आयुजन को कहा जाए तो अतिश योगती नहीं होगी अबसलोटी एंदी इंटर्मिटंट रीन दूरिंट योगा प्राक्टिस दिंट डंपन दिस्पिरिट्स अतौल इन फाक्ट इंट रमाइंड़ दस अब विकेस आयंगर योगा टीचेस अस तो क्योर वाट नीट नॉट पी इंडूर और इंडूर वाट के नॉट पी एंडूर अंतराश्ट्री योग दिवस का उत्साह उल्लास और इस महा आयोजन से स्वयम को जोड़ने का सिलसिला न केवल भारत में बलकि आज सारे विश्व में सारी दुनिया में देखा जा रहा है हजारों योग सादकों के साथ योग अभ्यास के पश्चात माननिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी राची स्थित प्रभात तारा मैदान से प्रस्थान कर रहे हैं बहुत ही धर्शनी अंदाज में माननिय प्रधान मंत्री महोदे ने योग अभ्यास को आगे बढ़ाया और लोग का प्रियता चर्मोत कर्ष पर है इसके में साल इसी जहरक हम यहाँ देख सकते हैं मानिय प्रधान मंत्री महोदे से स्वयम को नस्दीक लाने की पाने की कोशिश जो योग साधक है वो अपने आपको रोक नहीं पा रहे हैं से ये टिसेड़ ले टेक्स राइं आव दिनेस्स तुसार नहीं अवलांच ए टूस नहीं इस वाने सीड इस तूफ जोगा on the world stage and this has been an exponential growth of what started in 2014 the fifth international deal of yoga where thousands of people from all walks of life and all ages करेंगा यान करेंगा हिए नियुक्ति हो फीजुक्ति है। अजस्टो याज फिरन फिर्टे तो इंपरेश घ्टे इन्टमने इंट विजस्टिन मेंटर इंड कर तृमुंट में अक्रांग सिर्ज कاع फीक ज्मनन अजसे कि ऐम यूर विजस्टों। इस विजस्ति इंटों। यकीनन उन सभी जवाओं के लिए उन सभी राची के निवासियों के लिए ज्छारखंड के निवासियों के लिए एक अविस परणीय कभी न भूलाने वाला ये अवसर है जब देश के सरवोचे नेत्रित्व को इतना करीब पा रहे हैं और वो भी पूरे दिल से, पूरे समर्पन से मानने पधानमेंटरी महोदे जिस अंदाज में बच्चों का, युवाओं का, लोगों का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं लोगों के चेहरों पर जो उत्सा है, जो उमंग है, उनकी आखों में, उनके चेहरे पर स्पष्ट पढ़ा जा सकता है And in the era of mobile telephones, selfies are a must, very soon there will be selfie asans as well Bright smiles after a very good session of yoga with the Honorable Prime Minister for all these people So it's been a double joy for them, a good session of yoga and then to be so close to the Honorable Prime Minister. Who could have thought this could happen? Yes, but for the people who are shaking hands with the Prime Minister, these are memories that they will tell their children and grandchildren that there was a day when they shook hands with the Prime Minister of India. The Prime Minister obliging all the people who are present here. BKS has said for me, yoga is not just a workout, it's about working on yourself. And the Prime Minister inspiring millions of people across the world to work on themselves. योग से स्वास्थ, योग से लंबी आयूद, योग से बल, योग से सुख और योग से प्रसन्नता, जो योग सादक हैं, युवा हैं, छात्र छात्राएं हैं, समाज के हर वर्क से पहुँचे हुए लोग, राची के भरत्तारा मैदान पर. निश्चित तोर पर प्रभात्तारा मैदान आज जीवन्त हो उठा है, इन द्रिश्यों से जो हम आप टेलेविजन स्क्रीन्स पर देख पा रहे हैं, हर व्यक्ति की इच्छा है, तमन्ना है, अभिलाशा है, कि वो माननिय प्रदानमंत्री महोदे के समीप पहुँचें और पाँचवे अंतराश्टी योग दिवस समारो को पूरता प्रदान करें, और माननिय प्रदानमंत्री महोदे पूरे धैरे के साथ, प्रसनता के साथ, इस बात को सुनेश्चित करते हुए, कि किसी को निराशा न हो, जितने लोगों से वो हात मिला सके, जिनका भिवादन कर सके, जिनका सही अर्थों में वो शुक्रिया अदा कर सके कि अंतराश्ट्री योग दिवस के आयोजन को राची में आज काम्याब बनाया है, सफल बनाया है, परणेती तक पहुँचाया है that's absolutely right and in his address to united nations 2014 modiji had said yoga is an invaluable gift of india's ancient tradition it embodies the unity of mind and body thought in action restraint and fulfillment harmony between man nature a holistic approach to health and well-being it is not about exercise but to discover the sense of oneness within you He had called out to the world to follow the path of yoga and the world responded for the world to follow the path of yoga and the world to follow the path of yoga and the